हेलो गाइस, आज हम इस वर्डप्रेस के मॉड्यूल में देखेंगे कि permalinks क्या होते हैं। देखिए permalinks बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। permalinks आपके यूआरएल से जुड़ा हुआ पार्ट होता है। जैसे आप किसी भी वर्डप्रेस की वेबसाइट में जाते हैं और आप किसी पेज पे क्लिक करते हैं तो उसका यूआरएल किस टाइप का बनता है वो permalink होगा। देखिए मेन आपका डोमेन का नाम होगा, उसके आगे जो आपके पेज का नाम जुड़ता है तो वो एक permalink का पार्ट होता है। तो जस्ट एग्जाम्पल के लिए देखिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये वेबसाइट है हमारी। अब देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जैसे कोर्स वाले पेज पे क्लिक किया तो आप यूआरएल नोटिस करिएगा, यहाँ पे जो यूआरएल बनेगा ऊपर की साइड वो आपका क्या होगा, permalink का पार्ट होगा। देखिए local host blog website and, तो ये हमारा क्या है, एक तरह से मान लीजिए एक लोकल होस्ट और डोमेन का नाम हो गया, एक नाम हो गया, उसके आगे ये जो कोर्स है ये आपका permalink का क्या है, पार्ट है। कि मतलब आपको पेज के नाम के लिए ऊपर यूआरएल क्या बनाना है, कोर्स बनाना है या डब्ल्यूएस कोर्स बनाना है या आपको पीएचपी कोर्स बनाना है या क्या बनाना है, तो जो भी आपको बनाना है वो आप क्या कर सकते हैं, डैशबोर्ड से बना सकते हैं। ये सारी चीजें हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो permalink आपके क्या होगा, ब्लॉग में भी काम आएगा, permalink आपके पेज में भी काम आएगा। इन सारे प्रोसेस के लिए permalink क्या होगा, काम आएगा। अब permalink क्या होता है, मंथ के अकॉर्डिंग भी बनता है, permalink नॉर्मल टाइटल के अकॉर्डिंग भी बनता है। तो हम सारे चीजों को क्या करेंगे, एक एक करके क्लियर करेंगे, जिससे आपके सामने चीजें क्लियर हो जाएगी और इसको एकदम डीप में समझेंगे कि आप permalink को कैसे बनाएंगे। देखिए मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, एडमिन को ओपन कर देता हूँ। देखिए ये हमारी वेबसाइट है और ये हमारा एडमिन है। अब एक बार के लिए मैं क्या करता हूँ, एक पेज बनाता हूँ। पेज में देखिए permalink कहाँ बनेगा, पहले हम वो देख लेते हैं और फिर permalink की सेटिंग्स को कैसे चेंज करेंगे, पोस्ट के लिए permalink की सेटिंग्स को आप कैसे देखेंगे, पोस्ट में आप permalink को कैसे बनाएंगे, ये सारी चीजें हम क्या कर देंगे, क्लियर कर देंगे। देखिए आपको जाना है पेजेस में। जब आप कोई पेज बनाते हैं तो permalink कहाँ पे आएगा, मैं यहाँ पे ऐड न्यू करता हूँ एक बार। देखिए ऐड न्यू करके मैं यहाँ पे गैलरी लिख देता हूँ। देखिए अब देखिए गैलरी यहाँ पे लिखा है तो इसका जो ऊपर का पार्ट बनेगा, जो ऊपर का स्लग बनेगा, स्लग एक तरह से ये रिप्रेजेंट करता है कि आगे का यूआरएल क्या होगा। जैसे ये कोर्स लिखा हुआ है तो आपको स्लग क्या बनाना है। जैसे अगर आप नहीं लिखते हैं और नहीं बनाते तो गैलरी ही स्लग बन जाएगा और स्मॉल करके। अगर मैंने कोई पेज बनाया अबाउट डैश अस या अबाउट अस बनाया तो slug about dash us automatic बन जाएगा। अगर आपको गैलरी का स्लग बनाना है, अपने अकॉर्डिंग चेंज करना है तो वो कहां से होगा, वो मैं आपको क्या करूंगा अभी क्लियर कर दूंगा। देखिए देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, गैलरी लिखा है। अब देखिए गैलरी लिखने के बाद अब देखिए ये यहाँ पे जाएंगे डॉक्यूमेंट में, तो नीचे यहाँ पे देखिए permalink लिखा है और यूआरएल स्लग लिखा हुआ है, क्या बनने वाला है। और देखिए कुछ इस टाइप का ओपन होगा। देखिए यहाँ पे बता भी रहा है कि इससे ये ओपन होगा। आपको अगर इसका स्लग चेंज करना है, स्लग मतलब ऊपर का पैरामीटर चेंज करना है, तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे मैंने डब्ल्यू एस डैश गैलरी कर दिया। स्लग में ये ध्यान रखिएगा कि आपको अगर दो वर्ड रखने हैं तो डैश से सेपरेट करिएगा, क्योंकि स्लग के फॉर्मूले में आपको ऐसा करना चाहिए, क्योंकि जब गूगल इसको रीड करता है तो वो डैश को परफेक्टली समझ लेगा कि डब्ल्यू एस गैलरी पूरा एक क्या है, स्लग है, और आप यहां से इसको क्या कर देंगे, पब्लिश कर देंगे। देखिए।
अब पब्लिश करने के बाद जब आप इसको यहां से व्यू पेज करेंगे तो देखिए यूआरएल में क्या होगा, डब्ल्यू एस गैलरी होगा और आपके पेज का नाम क्या है, गैलरी है। तो यहाँ पे एक चीज क्लियर है कि आप टाइटल जो है उस टाइटल के स्लग को आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो ये एक स्लग जो ऊपर बन रहा था उसको हमने क्या कर दिया, चेंज कर दिया। एक बार और मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं, ऑल पेजेस में जाएंगे आप, ऑल पेजेस में अभी हमने कौन सा पेज बनाया था, गैलरी। यहाँ पे क्विक एडिट कर दीजिए, देखिए क्विक एडिट करने पे यहाँ पे टाइटल और यहाँ पे स्लग, तो यहां से भी आप स्लग को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अगर आपको यूआरएल पे जो रखना है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। जैसे गैलरी है, आप यूआरएल पे एबीसी आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो इसमें कोई ऐसा लॉजिक नहीं है कि अपने को स्लग अगर नहीं देते तो वो खुद बना देता है टाइटल के अकॉर्डिंग। अगर आप देना चाहते हो तो आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं। होता क्या कि जैसे हमने यूआरएल पे क्या किया, अबाउट डैश अस भेजा और हमें पेज पे अबाउट दिखाना है, तो उस समय तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्लग को चेंज करना पड़ेगा। तो स्लग कैसे चेंज होता है, कैसे आप जब बनाएंगे तो वहां पे पास करोगे, ये सारी चीजें मैंने क्या कर दी, अभी क्लियर कर दी। तो ये पेज का स्लग है। ऐसी जब आप पोस्ट बनाएंगे तो पोस्ट में भी क्या होता है, स्लग होता है। और पोस्ट में क्या होता है, देखिए मैं आपको एक चीज क्लियर कराता हूं। जैसे मैं यहाँ पे ब्लॉग पे जाता हूं और ब्लॉग के पेज पे इस पे क्लिक करता हूं, देखिए क्लिक करने पे ये ब्लॉग दिख रहा है। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं, इसका डिटेल भी दिखेगा, बट डिटेल भी देखिए स्लग किस टाइप का बना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ईयर है, मंथ है, डेट है, फिर टाइटल आ रहा है, और जो भी हमने टाइटल दिया था उसको उसने क्या कर दिया, एज ए स्लग बना दिया। अब इसको आप कैसे चेंज करेंगे, क्योंकि आपको मंथ ईयर ये सब तो चाहिए नहीं, तो यहाँ पे अपने को permalink लिंक की क्या करनी पड़ेगी, सेटिंग्स को देखना पड़ेगा और उससे हम स्लग को क्या कर पाएंगे, चेंज कर पाएंगे। तो ये permalink की सेटिंग्स कहाँ होती है वो मैं आपको थोड़ा क्या करूंगा अभी क्लियर करूंगा, जिससे आप उसको अप्लाई कर पाए। देखिए अपने को डैशबोर्ड में ही जाना है। डैशबोर्ड में कहां पे है मैं आपको बता देता हूं, सेटिंग्स के अंदर permalink, देखिए यहां पे क्लिक करना है, यहां पे आपको सारी सेटिंग्स दिखेंगी कि आपको permalink कैसा रखना है। तो जैसे मैंने यहां पे रखा कि मुझे permalink को रखना है प्लेन। देखिए एक एक करके देखते हैं कि प्लेन क्या करता है, प्लेन आईडी के अकॉर्डिंग दिखाएगा। तो मैं यहां से सेव करता हूं, जाके मैं यहां पे वेबसाइट पे रिफ्रेश करता हूं, देखिए वेबसाइट खुल गई है। अगर आपने किसी भी पोस्ट को ओपन किया, जैसे मैंने पोस्ट पे क्लिक किया, देखिए ये पेज की आईडी से पेज कॉल हो रहा है, और पोस्ट भी क्या होगा, पोस्ट आईडी से कॉल होगा। यूआरएल पे देखिए आईडी से कॉल होना क्या हो गया, स्टार्ट हो गया। तो अगर पोस्ट आईडी से पोस्ट को कॉल करना है तो आपको डिफॉल्ट सेट करना है, ये क्लियर ध्यान रखिएगा। अब आते हैं जो अपना सेलेक्ट था डे एंड नेम, और डे एंड नेम करेंगे तो क्या होगा, ईयर आएगा, मंथ आएगा, डे आएगा, फिर पोस्ट का नेम आएगा। कुछ इस टाइप का अपना क्या होगा, स्लग बनेगा। अब आते हैं मंथ के अकॉर्डिंग। अगर मंथ के अकॉर्डिंग करेंगे तो क्या होगा, ईयर आएगा और मंथ आएगा, और यहाँ पे क्या होगा, पोस्ट का नाम आएगा। तो मैं मंथ के अकॉर्डिंग भी क्या करता हूं, आपको दिखा देता हूं मंथ एंड नेम, जिससे आप समझ पाए कि किस टाइप का स्लग क्या होगा दिखेगा। देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूं, रिफ्रेश करते ही देखिए ऊपर का यूआरएल ऑटोमेटिक चेंज हो गया। यूआरएल में क्या हुआ, पहले ईयर आया फिर मंथ आया, अब डेट नहीं आई। यहाँ पे हमने ईयर और मंथ को यूज किया और पोस्ट के नाम को एज ए टाइटल बना के क्या किया है, यूज किया है। तो यहाँ पे आप इस अकॉर्डिंग भी क्या कर सकते हो, बना सकते हो। ये पोस्ट के लिए है केवल, ये ध्यान रखिए। पेज में तो वो टाइटल रखेगा या पेज को पेज की आईडी के थ्रू कॉल कर सकते हो आप। अब आते हैं यहाँ पे जो तीसरा है वो न्यूमरिक। तो यहाँ पे नंबर के अकॉर्डिंग क्या होगा, आएगा। और जैसे मैं इस पे सेव करूंगा तो मैं आपको बता देता हूं, वहां पे ये बना हुआ आएगा कि कब आपने बनाया था, उसके अकॉर्डिंग वो वहां पे क्या करेगा, दिखाएगा। देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूं, ब्लॉग पे जाता हूं एक बार, अब ब्लॉग आ रहा है। अब मैंने इस पे क्या कर दिया, क्लिक कर दिया, तो कुछ इस टाइप का स्लग आएगा। देखिए यहाँ पे आर्चीव और स्लैश थर्टी सेवन, मतलब थर्टी सेवन पोस्ट की आईडी है और आर्चीव पहले से क्या हो जाएगा, उसके अंदर जुड़ जाएगा। तो ये आप न्यूमरिक के अकॉर्डिंग भी वहां पे क्या कर सकते हो, सेट कर सकते हो। जैसा आपके SEO के पर्पस के अकॉर्डिंग आपको सेट करना है वैसा आप यूआरएल यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब देखिए एक और यूआरएल है वो भी देख लेते हैं। देखिए पोस्ट नेम, जो ये यूआरएल होता है वो मेन होता है, हमें कभी भी ईयर मंथ ये सब नहीं चाहिए होता है। ज्यादातर हम पोस्ट के नाम को ही एज ए स्लग बनाते हैं, उसी को हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो मैं यहां से इसको क्या कर सकता हूं, सेव कर सकता हूं और इस पे मैं क्लिक करूंगा और ये क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। देखिए अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, रिफ्रेश करूंगा। रिफ्रेश करते ही पोस्ट के नाम से मेरा स्लग क्या हो जाएगा, बन जाएगा। देखिए अभी पेज नॉट फाउंड आया क्योंकि इस टाइप का यूआरएल मिला नहीं। मैं इस पे जाता हूं एक बार, इस पे जाके ब्लॉग पे यहाँ पे क्लिक करता हूं, ब्लॉग सारे ब्लॉग्स दिख जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करता हूं, फिर आपका जो टाइटल बनेगा, जो भी अपना स्लग बनेगा वो पोस्ट के नाम के अकॉर्डिंग क्या होगा, स्लग दिख जाएगा। देखिए बना हुआ आ रहा है। और यहाँ पे आप कस्टम बना सकते हैं। कस्टम मेड में क्या है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। कस्टम मेड में आप एक एक करके सेट कर सकते हैं कि आपका बनेगा कैसे। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, पोस्ट का नाम आ गया, साथ में मंथ नेम चाहिए, साथ में आपको डेज चाहिए, साथ में कैटेगरी चाहिए, तो आपको इस टाइप का भी क्या कर सकते हैं, स्लग बना सकते हैं। जैसे ही मैं सेव करता हूं, सेव करने के बाद हम देखेंगे कि किस टाइप का आउटपुट आएगा। देखिए मैं यहाँ पे जाता हूं ब्लॉग्स, पहले होम पेज पे चलते हैं क्योंकि रिफ्लेक्शन हो गया होगा। अब मैं यहाँ पे ब्लॉग पे जाके ब्लॉग्स को ओपन करता हूं, देखिए ब्लॉग्स का भी बन गया। अब मैं इस पे क्लिक करूंगा तो आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे टाइटल आया है, फिर क्या आया, मंथ आया है, फिर डेट आया है, फिर आपके कैटेगरी के का भी स्लग आया है। तो आप कस्टम मेड स्लग भी क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं कि कैसा स्लग ऊपर यूआरएल में जाएगा, कैसा permalink यूआरएल में बनेगा, आप उसको भी यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। तो हम इन सारे प्रोसेस के अकॉर्डिंग स्लग को क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। अब देखिए मोस्टली जो हमें रखना होता है, मतलब हम किस टाइप का रखते हैं, जो हम रखते हैं वो मोस्टली हम पोस्ट नेम नाम का क्या करते हैं, स्लग को रखते हैं कि पोस्ट के नाम से ही स्लग क्या हो जाए, बन जाए। और मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको सेव करूंगा और मैं यहाँ पे जाके क्या करूंगा, रिफ्रेश करूंगा। जैसे ही ये सेव हो जाएगा, यहाँ पे देखिएगा ये राउंड कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे अब जब ये सेव हो जाएगा तो मैं जाके क्या करूंगा, वहां पे रिफ्रेश करूंगा। रिफ्रेश करते ही आपके स्लग का जो पैरामीटर है वो क्या होगा, दिख जाएगा। देखिए पेज नॉट फाउंड आया, क्यों आया, क्योंकि इस टाइप का कोई डेटा मिला नहीं उसको। हमने क्या कर दिया, अभी पोस्ट के नाम से कर दिया। तो एक बार हमें ब्लॉग पे जाना है, या होम पेज पे जाना है और यहाँ से क्लिक कर देना है ब्लॉग वाले पेज पे, और किसी भी पेज किसी भी पोस्ट पे आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपका क्या होगा, ऊपर का स्लग आपको दिख जाएगा कि पोस्ट के नाम से स्लग क्या हो रहा है, बन रहा है। तो ये सारी चीजें थी। देखिए permalink क्या होता है, आपके यूआरएल के बेस पे होता है पूरा, मतलब आपका यूआरएल कैसे रखना है और यूआरएल आप कैसे बनाएंगे वो स्लग है। मतलब जब आप पेज बनाते हैं या कोई पोस्ट बनाते हैं उसका यूआरएल किस टाइप का रखना है, क्या नाम रखना है, वो आप अपने अकॉर्डिंग वहां पे क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं। अब देखिए पोस्ट में मैं आपको बता देता हूं, मैं पोस्ट में चलता हूं। अब पोस्ट में ये देखिए पोस्ट का नाम है, यहाँ पे क्विक एडिट करेंगे तो आप इसका भी स्लग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ये सारी चीज आप इसके अंदर क्या कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो अभी आपको permalinks और स्लग से रिलेटेड चीजें क्या हो गई होंगी, क्लियर हो गई होंगी। और ये हम क्या करते हैं, मोस्टली चेंज करते हैं, जैसे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट या सामने वाले की रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग हम इसको क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं। तो अभी आपको permalink का लॉजिक क्या हो गया होगा, क्लियर हो गया होगा, और आप लोग इसको क्या कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं।